अब Swing Features देखते, सबसे पहले Swing जो है वो बहुत Lightweight होता है, अब जैसे की नाम पर से ही पता चल रहा है, Lightweight मतलब की इसका Code जो होगा वो बहुत कम होगा, मतलब Swing Components जो होते हैं, सारे ही Swing Components जो है वो Independent होते हैं, मतलब वो किसी पे Depend नहीं करते हैं, Done, अब इनका जो code होता है, वो pure Java में लिखा हुआ होता है, ठीके, मतलब हमें कोई operating system पे depend नहीं करना होता है, कि जैसे कि हरे किसी के system के अंदर अलग-अलग operating system होती है, किसे में Windows होगी, किसी में Linux होगी, ठीके, तो अब ये क्या करता है, pure Java में लिखा होता है, और Java क्या है, platform independent, मतलब हमें अगर Java का प्रोग्राम कहीं पे भी रन करना हो, तो हमें platform चेक करने की जरूरत नहीं होती है, इसलिए swing जो है वो lightweight है, दूसरा है reach controls, अब swing जो है वो बहुत सारे हमें advanced control प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि tree, tablet pen, slider, color picker और table controls, इसका मतलब अगर हम swing में कोई प्रोग अगरे controls मिल रहे हैं, जिसकी वज़ा से हम अपना program बहुत ही innovative बना सकते हैं, तीसरा है highly customizable, अब swing के जो भी controls होते हम उन्हें customize कर सकते हैं, और वो भी बहुत ही easy तरीके से, कि जिससे हमें क्या लगे कि ये सारा जो है वो independent work कर रहा है, actually में होता क्या है, internal process होती है, बट हमें क लगता है कि हम खुद से कुछ भी कर रहे हैं, और हम customizable मतलब हम इसे easily change कर सकते, दूसरा है plugable look and fill, swing जो है वो GUI based application है, ठीके, तो उसका look और fill भी हम change कर सकते, अब ये cut change होगा, जब हम run time पर कोई value देंगे, तब, तो ये हुए हमारे swing की main चार features,